अलो ऐबरेबन हम एक क्योक्व बारे में बात करेंगे इसका नाम यह यू वह सब्सक्क्राब्स तो स्वोसी में सब्सक्ता दो बैर यह संत ole एक च्छुटा सा इतना आपीस लाया था लाइक इतना ही था अब भी मेरे पास यह इतना बड़ा पॉर्ट हो गया था और ऐसे दो तीन पॉर्ट हो रहे हैं वह मैं आपको दिखाऊंगा आगे तो इसमें एक प्रॉब्लम आती है वैसे तो यह बड़ा ही हार्डी सेक्लेंट है बट एवरिफिंग है लाइफ तो अब आप देखोगे कि ज इसकी मतलब अराउंड टू इयर्स की मैंने देखाया इसका लाइस्ट मैन है इसकी स्टेम का तू तू पॉंट फाइव उसके बाद यह क्या ही है ऐसे बिल्कुल ड्राय आउट होने लग जाएगा तो अगर आपने इसको केर नी करिए देखो जैसे यह पूरा यहां से ड्र करते कैसे हैं वह तो बहुत इजी है और मैं आपको दिखा देता हूं और मैं इसको पूरा ही आप रूट करूंगा वाज क्योंकि पॉर्ट मैं सेमी रखोंगा जस्त मेडिया में यह सेंडर बेस मीडिया है सेविंटी परसेंट संदर है इसमें जो भी आपको वर्मी कमपोस करना है जो भी आपको आड़ करना है वह आपकी चोईस है बट सेविंटी परसेंट इसको सब्सक्राइब कोशिश करो कि आप ज्यादा ही सिंडर एड़ करो फॉर्द पोर सटी यह अगर ज्यादा ही मोईस्टर में रहेगा तो फिर प्लांट डैड हो जाएगा वरना सब्सक यह तोड़ देना है यह अलग करना है और यह ऐसे इसको अलग यहाँ पर कलेक्ट करते जाना है जो यह बिल्कुल ही खतम टाइप हो रखी है इनका तो कुछ नहीं कर सकते हैं जस्त फो देम बट आप इस प्लांट को बहुत अच्छे सेव कर सकते हो कैसे जैसे अब आप यह आपने पकड़ना है और जस्त ट्विस्ट करना है यह ट्विस्ट किया और यह बाहर अब यह देखोगे अगर यह देखो इस पर यह जो रूट सारी है यह आपने बस इसको सिलिंडर में लाकर छोड़ देना और वन वीक बाद टेंड इस यह अपने अभी बैर आटा शो इसनफ आप नहीं लागा है तो भी यह रूटस निकालना सुन्स पर देता है देखाता हूं कि यह रूट्स निकालना सुन्स करदेता है यह डुकल करता हैसे और यह डिर्स्पीथ बसक्स सेलिपर ट्विस्ट करना है और बस हो गया यह आप ऐसे रखके अलग करते जाओ तो अभी यह मैं पूरा ही निकाल देता हूँ इसको इसमें से देनागे कंटेनियू करते हैं पहलेगद निकाल देनागे कंटे मैं में आपी करते हैं उसमें क्रिपटना देनागे कंटे हैं क्योंने क्यों श्रीच भी अडिकर्विस्टा एटें कि आइनके डिकर्ण रूप्पि एदे और शॉय जोगे मिनना दोम्राइब हो और कि अज़िकर्ण हो लिए थे तोन प्रीच कियो और रहुग हो बीचुनार दोम्राइब हो रहा डिकर्ण हो रे मैं है हैं तो इनको नहीं हम प्रपगेट करेंगे अब इसकी यह वाली स्टेम ले लेंगे और यह नीचे वाली कि इसमें भी डामेज है यह रूट रॉट हो रहा है अब यह देखो यह बेस ही अगर पूरा ड्राइड आउट है तो इसको लगाने को कुई मैंने पूरा पॉट जो है क्लींग कर लिए अभी इसमें मैं सेमी में एक्स यूज कर रहा हूं बिकोज यह वेराइटी बहुत हार्ड ही है इतनी कोई प्रॉब्लम होती ही नहीं है बटा स्टेम्स हैं हमेशा के लिए तो नहीं रही कोई भी ब्लांट कर भी तो डैड होई जा है और यह निकले है पूरा फ्रेश और इसमें अड़ कर देंगे हम यह फंगी साइड है और पूरा मिक्स को अच्छे से मिला लगे अच्छे से मिला लिए अ अच्छे से मिला लगाने का तरीक बहुत है बहुत है बहुत है जस्ट आपने ऐसे डेग होल करना है किसी भी चीछ से आप इससे कर लो यह से कोई पैन अगेरा ले लो ऐसे आपने होल डिक करना और जस्ट एक हम स्टेम लेंगे इसको बस ऐसे पूल अप कर रहा और बस ऐसे हम इसमें रखते चले रहेंगे सारी स्टेम्स जैसे फिंगर से भी कर सकते हैं अभी जस्ट मेरे एक हाट में कैमरा इससे कंफोर्डेबल नहीं हो कर रहा है बट आप मेरा पॉइंट समझ रहे इसको एसे पूरा पॉट फिल कर देंगे और बहुत एजी हो जाएगा कि अगया है कि अगया है कि अगया है हुआ है हुआ है प्रवाद के लिड़ें ये अगाजू। हुआ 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 है तो यह पूरा हो गया है और बट अभी भी यह काफी कटिंग बच गई है तो इनको किसी और पॉर्ट में लगा देंगे बट अब आपने करना क्या है कि जस्ति यह लगाने के बाद इसको फर्स एक हलका सा इसे वाटरिंग करने है बिल्कुल इतनी से और आपने इसको वन वीक अपने अपी ग्रोव होने लगेंगे अच्छे से तो अभी मैं आपको जो मैंने पहले रिपोटिंग करी हुई है उनका मैं जरा आपको दिखा देता हूं कि आपको कैसा मिलेगा तो यह कुछ इस तरीके से आप प्रोपगेट कर सकते हो और बहुत ही ब्यूटिफुल है प्रोपगे नया जर्ग देए मिलेगा आप तो इन में देखो एक फरक यह है कि अगर आप इसको सनलाइट से हटाकर रखते हो तो यह जादा आपको ग्रीन ग्रीन दिखेंगे बड़ यह क्योंकि मैंने अभी ज़स्ट ट्रांसफर करिया सब्सक्राइट में और यह काफी टाइम से लेको सब्सक्राइट पढ़े तो इनकी वेरिगेशन देखो आप परपल कलर की इसी फ्लावर यह जो आपको कलर दिख रहा है ना यह परपल इनकी स्टेंप्स पर इसी कलर का फ्लावर आता है इस पर आप इसको